मद्धिपरदेश में विधान सभा का मानसून सत्र 11 जुलाई से शुरू होने जा रहा है मानसून सत्र के पहले विधान सभा ध्यक्ष ग्रीश गौतम ने सर्व दलिय बैठक बुलाई है इस बैठक में मानसून सत्र से जुड़े मुद्दों पर चर्चा होगी इसमें सत्ता पक्ष और विपक्ष के नेता भी शामिल होंगे ये बैठक 10 जुलाई यानि की शाम को आयूजित की गई है बताते हैं कि मद्धिपरदेश विधान सभा का मानसून सत्र 10 जुलाई से प्रारम होने वाला था इसलिए इसे बदल कर 11 जुलाई से आयूजित किया गया है विधान सभा मानसून सत्र 11 जुलाई को शुरू होगा और 15 जुलाई तक चलेगा इन पांच दुनों में पांच बैठके होंगी इस विधान सभा सत्र के दौरान प्रदेश में कथित रूप से आदिवासियों और दलितों पर हो रहे अत्याचार के मुद्दे को कॉंग्रेस जोर शोर के साथ उठा सकती है